भगवान राम ने कैसे तोड़ा हनुमान जी का घमंड जब माता सीता को लंका से लाने के लिए राम सेतु का निर्मान किया जा रहा था तब भगवान राम को समुद्र के तट पर शिवलिंग की स्थापना करने की इच्छा हुई भगवान राम ने हनुमान जी को आग्या देते हुए कहा कि पूजा के समय से पहले काशी जाकर शिवलिंग ले आओ हनुमान जी क्षण भर में काशी पहुँच गए तब उन्हें अपनी गती और शक्ती पर घमंड को ले जब राम जी को इस बात का पता चला तो उन्होंने सुग्रीव को बुलाया और कहा कि नुहूर्थ का समय बीटता जा रहा है मैं रेट से शिवलिंग बना कर स्थापना कर देता हूँ शिवलिंग को स्थापित करते ही हनुमान जी वहां पहुँच गए तब हनुमान जी ने कहा कि मुझे काशी भेज कर शिवलिंग लाने को क्यों कहा तब भगवान राम ने हनुमान जी से कहा कि मेरे द्वारा स्थापित इस रेट के शिवलिंग को उखाड़ दो मैं तुम्हारे लाए हुए शिवलिंग की स्थापना कर दूँगा हनुमान जी ने अपनी पूंच में लपेट कर शिवलिंग को उखाडने के बहुत सारे प्रयास किये लेकिन शिवलिंग टस से मस न हुआ और इस तरह भगवान राम ने हनुमान जी के घमंड को चूर-चूर कर दिया श्री राम भक्त कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखे